तो बात करेंगे हम लोग September मंथ के थर्ड और फोर्थ वीक के Current Affairs की। फर्स्ट और सेकंड ऑलरेडी इसी अनस्टॉपेबल चैनल पे मैंने प्रोवाइड कर दिया है। इन videos के PDF आपको Unacademy की जो कम्युनिटी सेक्शन होता है, Unacademy ऐप पर आप जाएंगे, Sudarshan Gurjar नाम सर्च करेंगे तो वहाँ पे एक कम्युनिटी ज्वाइन करने का ऑप्शन भी रहेगा, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसकी लिंक नीचे मिल जाएगी आपको, वहाँ डायरेक्ट मैंने PDF इसके प्रोवाइड कर दिए हैं। सो रफेल्सिया नाम से एक फ्लावर जो है काफ़ी न्यूज़ में था, उसको हम लोग पढ़ेंगे। अब ये वर्ल्ड लार्जेस्ट फ्लावर हम तो कहते हैं, लेकिन बड़े कम समय के लिए होता है। ये बाकी प्लांट्स वगैरह की तरह ऐसे नहीं दिखाई देगा आपको, बस इसका विजिबल पार्ट जो होता है सिर्फ फ्लावर ही दिखाई देता है। तो आपको एटलीस्ट याद रखना है रफेलिसिया जो है। दूसरी बात, एशिया वर्ड से निकाल लेना, इसका जो हैबिटेट है वर्ल्ड में एशिया का south east region, specially Java, Borneo, Malaysia, Thailand वगैरह का जो रीजन है वहाँ पर। साथ ही साथ ये अपने आप में एक तरह से इसमें आपको याद रखना है कि इसे कॉर्स फ्लावर के नाम पे भी जाना जाता है, और साथ ही साथ ये बड़ी फेमस स्पीशीज़ है। और दूसरी बात, इसमें एक पैरासाइटिक नेचर भी दिखाई देता है, मतलब जो परजीवी, मतलब इसमें कोई ज़्यादा लीव, स्टेम, रूट्स वगैरह ट्रेडिशनल प्लांट की तरह ये चीज़ें नहीं होती हैं। ये अपना जो पोषण है वो इसके होस्ट से ले रहा होता है, Tetrastigma for the nutrients and support, मतलब ये दूसरों पर आश्रित है, परजीवी है, ठीक है। सो रफेल्सिया जो है याद रखना, ये फ्लावर वाला जो पार्ट दिखता है उसको हम कह रहे हैं, तो बेसिक जानकारी आप लोग रख सकते हैं। माली, नाइजर, बुर्किना फासो वाले रीजन में एक डिफेंस पैक्ट साइन हुआ है। सबसे पहले तो बात करेंगे हम वर्ल्ड में जाएंगे, यहाँ पर, यहाँ पर it means that कि ये अफ्रीका के बारे में मैं पढ़ा रहा हूँ। अफ्रीका में नाइजर, माली और बुर्किना फासो, ये तीन देश आपको दिखेंगे। एम जैसा माली दिखने वाला, पड़ोसी नाइजर, नाइजीरिया नहीं, ठीक है। इसके बीच, इन तीनों के बीच का जो कॉमन एरिया है लिप्ताको गौरमा रीजन कहते हैं। तो एक तो यहीं से क्वेश्चन बन गया आपके लिए कि लिप्ताको को जो गौरमा रीजन है वो किसका है, ये कहाँ से आ रहा है, ये सारी बातें, ठीक है, पहली बात। तो अपने को पता हो कि भाई साहब ये एक अलायंस है साहिल स्टेट्स का, जिसमें ये कलेक्टिव डिफेंस और म्यूचुअल असिस्टेंस की बात कर रहे होते हैं, इकोनॉमिक एफर्ट्स भी बात हो रही है, तो ज़्यादा इसमें अब आने जा, जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ इतना पता हो कि किसके बीच की कहानी है सर ये, ठीक है। लिप्ताको गौरमा रीजन माली, बुर्किना फासो, नाइजर की बॉर्डर को दिखाते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर इसमें साहिल रीजन के बारे में पूछा सकता है geography के क्षेत्रों में, क्योंकि डेजर्ट का, सहारा डेजर्ट का दक्षिणी हिस्सा संभालता है। साहिल क्षेत्र मतलब एक सेमी एरिड एरिया, शुष्कता, अर्ध शुष्क वाला जो क्षेत्र होता है, नमी कम है, और यहाँ पे ग्रीन वॉल जो है पेड़ों, पेड़ों को लगाकर बनाई जा रही है, ये चीज़ अपने को पता होनी चाहिए, ठीक है। ये फ्रांस सपोर्टेड एक साहेल अलायंस भी इसके, मतलब फ्रांस सपोर्टेड, फ्रांस से भी इसका संबंध है थोड़ा सा, ये भी आप लोग याद रखिएगा, जी हाँ। और मतलब एटलीस्ट लिप्ताको गौरमा रीजन आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Unacademy टेस्ट होने जा रहा है, कॉम्बैट टेस्ट जो हमेशा होता है, ये एक मेगा कॉम्बैट टेस्ट है, आठ अक्टूबर को हो रहा है, सुबह ग्यारह बजे हो रहा है, और ये आप लोग देखेंगे तो रैंक के हिसाब से चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो आप जो है इसका बेनिफिट लें। कोड आपको मेरा पता है S G Y T one zero से आप एनरोल कर सकते हैं।
अब बाकी जो कंप्लीट आप तैयारी कर सकते हैं, प्रयास बैच में ज्वाइन कर सकते हैं, 9 मंथ का ये बैच है, इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं, यहाँ पे आप इस साल जो एग्ज़ाम देने वाले 2024 में उनके लिए बैचेज अवेलेबल हैं। 29 सितंबर से ये ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है। कोड मेरा सबको पता है, SGYT10। ओजोन डे बनाया गया था, तो ओजोन डे से संबंधित जो है थोड़ी बहुत बेसिक आइडिया तो कम से कम होना चाहिए। तो देखो स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर जब भी हम पढ़ते हैं तो उसमें ओजोन के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा पढ़ा जाता है कि भैया ये स्ट्रेटोस्फीयर के क्षेत्र में हमें देखने को मिलती है। तो पहला तो हमारा जहाँ हम लोग रहते हैं वो ट्रोपोस्फियर एरिया है, उसके बाद आता है स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। बट मैं चाहता हूँ कि जब भी आप स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर वाली क्लास देखेंगे मेरी तो उसमें और चीज़ें क्लियर होंगी, लेकिन उसके अलावा हम कुछ आज एक्स्ट्रा पढ़ेंगे इसमें। पहले तो वर्ल्ड ओजोन डे कब मनाया जाता है उसका बेसिक थोड़ा सा अपने को आइडिया हो। साथ ही साथ में इस बार की जो थीम थी वो स्टेट पीसीएस में आ सकती है, fixing the ozone layer and reducing the climate change. सीधा सर क्लाइमेट चेंज से सर इसका कनेक्शन है, उसको रिड्यूस करने के लिए तो एक एटलीस्ट याद रखना। अब ऐसे तो कोई रिड्यूस करेगा नहीं, तो हमें एक प्रोटोकॉल लगता है। प्रोटोकॉल मतलब एक हमने प्रोटोकॉल ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो कल को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में बात करें तो याद रखना ओजोन से संबंधित है, क्लाइमेट चेंज से नहीं है, ओजोन, ओजोन के हटाने से, मतलब ओजोन के हटाने मतलब ओजोन पर जो हानिकारक गैस है उनको हटाने से, ठीक है। जिसमें इन्होंने क्लोरोफ्लोरोकार्बन हटाया, halon, carbon tetrachloride, other chemicals, ये सब रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशन में यूज़ होता था। बट हुआ क्या कि इनको रिप्लेस करना पड़ेगा, तो उस समय हमने बोले एक काम करते हैं, उस प्रोटोकॉल के तहत ये सब गैसों को हटाया, तो हमने कहा कि अब हाइड्रोफ्लोरोकार्बन यूज़ करना। अब बाद में पता लगता है 2015-16 तक आते आते कि अरे यार ये तो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन भी दिक्कत देने लगा है, तो अब उसको हटाने के लिए फिर से एक एग्रीमेंट उसको किया, अमेंडमेंट करा एक तरह से। सो किगाली जो है वो एक एग्रीमेंट, एक अमेंडमेंट की तरह था कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में जो भी गैसेस हमने लागू की गई थी कि इसको बैन करना है वो तो रहेंगी रहेंगी, उस दौरान जो शुरू की गई थी उसको भी अब बैन करना है, मतलब जो अल्टरनेट हमने निकाला था वो भी ठीक नहीं था। तो कल को कोई बोले किगाली मॉन्ट्रियल, तो इसका सीधा संबंध याद रखना ओजोन लेयर के डिप्लीशन से, जो ओजोन लेयर डिप्लीट करने वाली जो गैसेज हैं उनको एलिमिनेट करने से है सीधा संबंध, ठीक है। So finally address is the phase down of hydrofluorocarbon, जो कि रिप्लेसमेंट लिया गया था एक टाइम पे ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस पर, बाद में पता लगा ये भी धोखा ही दे गया। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है। ओजोन बाकी कहानी जो है आप स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर में पढ़ सकते हैं, अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशंस होते हैं उनको रोकने का काम कर रहा होता है ये, तो ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण लेयर है ही ऑफकोर्स। नेक्स्ट वन है तुंगरेश्वर टनल जो है उसके आसपास ये आपको एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। तुंगेश्वर जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, तो एटलीस्ट अपने को कम से कम पता हो कि महाराष्ट्र के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये संजय गांधी नेशनल पार्क और तंसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि इसको एटलीस्ट आप लोग सबको अच्छे से ध्यान रखना है। तुंगरेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी महाराष्ट्र की है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखना है, Gandhi national park, Sanjay Gandhi national park और Tansa wildlife sanctuary T A N S A, ये भी पता रहना चाहिए कि ये हम लोग जो बात कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात एवरग्रीन रीजन तो कमी कंपेरेटिवली होगा, तो डेसिडियस पैटर्न ज़्यादा है फॉरेस्ट का, और एवरग्रीन भी है तो वो सेमी वाला है, ट्रूली एवरग्रीन नहीं है, उसके लिए बहुत हमें वेस्टर्न घाट्स की तरफ जाना पड़ेगा।
फिर अनाईमुड़ी शोला नेशनल पार्क में भी जो है इको रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। तो अनाईमुड़ी शोला के बारे में पता हो, ये केरला में है नेशनल पार्क। ये शोला क्या है यहाँ पर, शोला जो है गूगल में तो छोला लिख दिया उसमें शोलास, पर शोला शब्द एक्चुअल सही है यहाँ पे। शोला का मतलब यहाँ पे फॉरेस्ट से है, जो टेम्परेट फॉरेस्ट होते हैं, पर्वतों पर जो वन लगे होते हैं उनको हम कह रहे हैं। तो अनाईमुड़ी शोला नेशनल पार्क जो है कहाँ है, तो एटलीस्ट पता रहे भाई केरला में है। इसमें याद रखना एराविकुलम नेशनल पार्क भी है, पंपादुन शोला भी है, चिनार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मथिगट्टन शोला पार्क। तो ये सारी चीज़ों को अपने को याद रखना इसके आसपास का रीजन है, मतलब इससे डायरेक्ट सवाल आ सकता है कि इसका संबंध किससे है, ठीक है। बाकी तो यहाँ पर नीलगिरी तहर और इस तरह के जो बेसिक, अ, हम लोग एनिमल्स पढ़ते रहते हैं, नेशनल पार्क की सीरीज़ आप एक बार सर्च करोगे यूट्यूब पे तो मिल जाएगी आपको। अ, उसमें मैंने काफ़ी अच्छे से इन सबको बारे में पढ़ाया हुआ है नेशनल पार्क, तो आप उसको ज़रूर देख लें। लास्ट टाइम मैंने एक आपको बताया था कि स्टार्टिंग से ही हमारे वर्ल्ड में दो तरह के डिवाइड बने हुए हैं, जो ज़्यादातर डेवलप्ड कंट्री नॉर्थ में और जो थोड़े अंडर डेवलप्ड डेवलपिंग वो साउथ में है। तो उसका जो एक डिवीजन किया गया, एक लाइन से किया है, उसको कहते हैं हम द ब्रांट लाइन, ठीक है। सो द ब्रांड लाइन के बारे में कोई यदि पूछे तो आपको एटलीस्ट याद रखना, विजुअलाइजिंग द वर्ल्ड एक ऐसा पैटर्न है, एक ऐसी लाइन है जिससे आप वर्ल्ड को पूरे विजुअलाइज कर सकते हो, डिस्पैरिटीज जो हुई हैं कि एक गरीब और एक अमीर के बीच में, तो नॉर्थ और साउथ हेमिस्फीयर के बीच में आपको ये देखने को मिल जाएगी। तो वो लाइन को हम ब्रांड लाइन कहते हैं, ये भी याद रखना। नेक्स्ट वन है इंडेंजर्ड इंडियन स्किमर। आधों को पता नहीं होता लेकिन याद रखना स्किमर इज़ अ बर्ड, ठीक है। दुधवा टाइगर रिजर्व के क्षेत्रों में जो है देखने को मिला था हमें। तो इंडियन स्किमर एक बर्ड है, काफ़ी इसके बारे में पहले भी मैंने Current Affairs बनाए, लेकिन ध्यान रखना skimmer is a bird, okay. इसको हम सिसर्स बिल भी कहते हैं, याद रखना। ज़्यादातर भारत के पेनिनसुलर रीजन्स में और पानी वाले क्षेत्र में, जो नदियों वाले क्षेत्र हैं, लेक्स वगैरह, ये सारी चीज़ों में, इन क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा। फिर भी आसपास के रीजन में साउथ ईस्ट एशिया तक भी अपने को ये देखने को मिल सकता है, ठीक है। हमारे यहाँ लगभग ज़्यादातर चंबल नदी के आसपास भी बहुत बड़ी मात्रा में इसको देखने को मिलता है। इंडेंजर्ड है लेकिन ये खतरे की ओर है, इस पर ध्यान देना ज़रूरी है। बाकी Dudhwa tiger reserve, Dudhwa national park, ये अपने को पता है उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। साथ में आपको मालूम होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और कटरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी यहाँ पर काम किए दुधवा नेशनल पार्क के पास में, ठीक है। ये बड़ी महत्वपूर्ण है, इनको कम से कम आप लोगों को याद रखना है। बाकी तो डेसिडियस टाइप के फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, साल फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे आप लोग, ये मतलब फुट हिल्स के पास आपको देखने को मिलता है। ये इसकी लोकेशन है दुधवा। आगे बढ़ेंगे, सोलर पैनल में क्या हुआ है कि अब, अब टेक्नोलॉजी अब, अभी तो क्या है, मान के चलो सोलर पैनल अब शुरू हुए हैं सही ढंग से। एक समय जैसे नोकिया 1100 से और आज के फ़ोन में आप कंपेयर करोगे तो कितना डिफरेंस दिखता है। बस यही कहानी है सर कि अब जो है जितने भी सोलर एनर्जीज है या सोलर टेक्नोलॉजी, उसमें भी कंपेरेटिवली आपको बहुत नई नई चीज़ें देखने को मिलेंगी। ऐसे हमें एक, अ, परवोक्साइट करके जो है, परवोस्काइट करके एक मिनरल मिला है जो सोलर पैनल टेक्नोलॉजी में यूज़ होने वाला है और बहुत, अ, ज़्यादा बेहतर इसके एप्लीकेशंस होने वाले हैं। तो एक क्वेश्चन आ सकता है कि पेरोक्साइड जो होते हैं वो क्या होते हैं, तो एक ऐसा ये मटेरियल है जो ज़्यादातर जिसमें सुपर कंडक्टिविटी होती है, ठीक है, मैग्नेटो रेजिस्टेंस होता है, ये सोलर एनर्जी के लिए यूज़ किया जा सकता है, सोलर पैनल्स के लिए यूज़ किया जाता है। ये ज़्यादातर अभी ये यूराल माउंटेन्स में सबसे पहले रशिया में खोजा गया था, ठीक है, और इसके काफ़ी ज़्यादा बेहतर अलग-अलग जगह पे इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, तो आप लोग एटलीस्ट इसके बे-, बेसिक आइडिया याद रखें। एप्लीकेशन में भी वही sensors, catalyst, electrodes, fuel cell, solar cell, lasers, यहाँ वहाँ इसका यूज़ होता है। तो नेक्स्ट टेक्नोलॉजी में जाएगा ये, ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है। आई टू you to ये ग्रुप पूछा जा सकता है क्या है इसमें, तो आई मतलब India, Israel, United Arab Emirates, United States, basic याद रखें। स्पेस वेंचर है ये, स्पेस टेक्नोलॉजीज़ किससे संबंधित है ये, पॉलिसी मेकर इंस्टीट्यूशन और एंटरप्रेन्योर्स के लिए एक स्पेस बेस्ड टूल बनाया गया है। और पूछा जा सकता है कौन-कौन इसमें शामिल है, तो प्यारा भारत याद रखना, इधर इसराइल है आपका, और ये वाला जो रीजन है, जी हाँ, तो यूनाइटेड अरब अमीरात और यूएसए को अच्छे से याद रखना है अपने को, ठीक है। इसके बाद में चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में पूछा जा सकता है आपसे कि ये कहाँ है, तो एटलीस्ट अपने को याद रहे कि भैया इसके लिए हमें जो जाना पड़ेगा वो कर्नाटक जाना पड़ेगा। चंद्रपल्ली डैम भी पूछा जा सकता है, चंद्रपल्ली डैम कहाँ है, तो कर्नाटक में है, ठीक है। कर्नाटक शब्द को ध्यान रखोगे, स्टेट भूलना नहीं। मतलब बेसिक मैं ये चाहता हूँ कि आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखें। एक मिनट, हम्म, मैं पढ़ा तो रहा ही था आपको, पर वो शायद आगे आएगा। एक चीज़ और मुझे इसमें पढ़ानी थी, खैर आगे बढ़ते हैं अपन, वो तो अभी याद आ जाएगा, बता दूंगा मैं आपको। तो इससे मुझे एक ये चीज़ आई कि हाँ, यही बताने वाला था कि चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कर्नाटक में आपको लंबानी तंदास करके जो है ये एक प्रोटेक्टेड ट्राइबल कम्युनिटी दिखाई देगी, पढ़ लेना, काम आएगा, कर्नाटक में है लंबनी, ठीक है, तंदास, ये शब्दों को अच्छे से याद रखना। आगे बढ़ेंगे हम लोग, ये चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पर अपने को दिखाई दे रहा है, इसको आप आराम से देख सकते हैं, कर्नाटक की ओर है। कुछ बर्ड्स यहाँ पे जो हमें देखने को मिले थे उसमें ब्लैक ड्रोंगो, काइट, एटलीस्ट नहीं तो पार्ट्रिज याद रखना, ब्लैक हेडेड ओरियोल। अब ये क्या होता है, ये बर्ड्स हैं, इतना ही पढ़ लोगे तो भी काम की चीज़, मतलब ज़्यादा परेशान मत होना, एटलीस्ट एक रीडिंग तो कम से कम रखना। इसके बाद में विजिंजम पोर्ट पूछा जा सकता है कि कहाँ पर है। अब ये नॉर्मल न्यूज़ बनी रहती है, लेकिन कई बार हमें मालूम ही नहीं होता कि ये पोर्ट कहाँ का है। अब हम बात करेंगे इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन जो है उन्होंने एक स्टेट ऑफ राइनो 2023 की रिपोर्ट लागू की गई है, मतलब लेकर आए हैं इन्होंने, रिलीज़ की है। इसमें अलग-अलग तरह के राइनो हैं। अब मैं तो कहता हूँ कि यहाँ से एक थोड़ा सा नॉलेज ले लेना कि राइनो भी एक प्रकार के नहीं होते, अलग-अलग प्रकार के होते हैं और उनके स्टेटस भी अलग-अलग हैं। जो हमारा भारत का आपको देखने को मिलता है, जो अक्सर आप सुनते हो, that is Great horn rhino, one horn rhino जो होता है वो वल्नरेबल की तरफ है, लेकिन इसके बाद चाहे आप ब्लैक राइनो कह लो, जावान राइनो कह लो, सुमात्रा कह लो, ये सब जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान रखें, ब्लैक, जावा और सुमात्रा वाले, और वाइट राइनो जो है नियर थ्रेटेंड है। कई बार हमें ऐसा लग सकता है कि ये बहुत ज़्यादा खतरे में, ध्यान रखना ये नियर थ्रेटेंड की तरफ जाएगा। इसके बाद में आगे बढ़ेंगे हम लोग। राइनो की जो कहानी थी, इस, इसमें एक चीज़ और बताई गई कि जो पॉपुलेशन भारत में है राइनो की, वो हमें बढ़ती हुई हमेशा दिखाई दे रही है, और उसका कारण यही कि हम जो प्रोटेक्शन कर रहे हैं उसमें काफ़ी सफल हुए हैं, ठीक है। और जो वाइल्ड लाइफ क्राइम के जो लॉज हैं वो जो इन्फोर्स किए हैं हमने, उससे काफ़ी हमें बेनिफिट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। लेकिन जो वाइट राइनो और सुमात्रन राइनो है उनकी पॉपुलेशन अभी भी कम हो रही है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दें। इसके बाद में हमारे यहाँ भारत में तो मिलते ही हैं, आसपास नेपाल भूटान जो बॉर्डर वाले रीजन है, नॉर्थ ईस्ट के रीजन्स ऊपर नॉर्मली आपको देखने को मिलता है। शेड्यूल वन में ये है प्रोटेक्टेड, मतलब शेड्यूल वन वाली लिस्ट में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत आता है, मतलब इसको हाईली हमने प्रोटेक्टेड प्रोटेक्शन में रखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, ठीक है। अब ये ऑलरेडी था, मतलब जो है टाइगर रिजर्व की कहानी, उसमें एटलीस्ट अपने को याद रहे कि दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है कहाँ पर है, तो एमपी में याद रखना है, एमपी में। तो एमपी में और कौन-कौन से टाइगर रिजर्व है मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं। सो, अब इसका यदि लॉजिक लगाएँ हम लोग तो ठीक है, ये भले ही एमपी में दिखाई दे रहा है, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, हाँ ना, पास में आपको जो है नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी मिलता है। नौरादेही मध्य प्रदेश की बड़ी फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसको आप वैसे भी पढ़ लीजिएगा, डायरेक्ट एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। मैं ये कहूँगा कि एक्चुअल में यहाँ इसको बनाने से ये है कि आप जैसे आप यहाँ जाओगे ऊपर पन्ना आई गया, फिर चित्रकूट वाला बना दिया है उन्होंने, आ, उसके बाद में रानीपुर वाला जो टाइगर रिजर्व है, इसके बाद फिर आप इधर झारखंड में बेतला वगैरह मिल जाता है, इधर छत्तीसगढ़ का आपको पता है यहाँ पर हमने तमोर पिंगला पड़ा हुआ है जो नया बना है, तो एक पूरा कॉरिडोर के फॉर्म में इसको जो है बना दिया गया है, ठीक है। सो इस तरह से भी आप इसको पढ़ सकते हो। सो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में। अब गुजरात में एक न्यूज़ बड़ी फेमस हुई थी कि न्यू लीफ करके ये जो पौधा है इसको बैन करना था, क्योंकि इसके ये एक तरह से काफ़ी नुकसानदायक भी हो रहा था, इसके एडवर्स इम्पैक्ट दिखाई देते थे पर्यावरण पर, ह्यूमन हेल्थ में, लंग्स तक भी जा रहा था ये, तो समस्या पैदा कर सकता था। तो एक फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन ये इन्वेजिव मैंग्रोव स्पीशीज़ है। अब इसको थोड़ा सा मतलब रोक लगाई गई है इसको बढ़ाने से, क्योंकि इसका जो पोलन है वो जब फैलता है कई बार तो शरीर में भी जाके और कई बार पता लगे अपने शरीर में चला जाता है, और फिर थोड़ा सा इसके नेगेटिव इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो कोनोकार्पस ट्री के बारे में पता होना चाहिए, कोनोकार्पस ट्री, ठीक है। तो याद रहे ये मैंग्रोव्स के साथ कनेक्टेड है, इसका मैंग्रोव स्पीशीज़ है ये, ठीक है, याद रखिएगा, भूलना नहीं।
उसके बाद में जो है अब ज़्यादा पानी भी लेता है ये, तो पता लगे नॉर्मल जगहों पे लगा दिया तो ग्राउंड वाटर ही ख़त्म कर दिया, तो पानी की कमी भी हो जाती है सर कई बार वहाँ पे, इस तरह से। पेंगोलिन की एक नई स्पीशीज़ भी डिस्कवर की गई थी, तो अपने को थोड़ा सा इसके बारे में पता हो, ठीक है, कि पेंगोलिन भारत में दो प्रकार के तो मेनली दिखते हैं हमें। जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है हमारा, उधर हमें याद रखना है चाइनीज़ पेंगोलिन है जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, बहुत ज़्यादा खतरे में जो होता है। और जो पेनिनसुला के रीजन मिलता है इंडियन पेंगोलिन, वो इंडेंजर्ड है, ऐसे याद कर लो। मतलब हमारा यहाँ इंडिया वाला जो है ऐसे याद रखो कम खतरे का है, और चाइनीज़ पेंगोलिन नाम से जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ऐसे याद रखना है, ठीक है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड का मतलब ये होता है कि जो बहुत ही ज़्यादा अत्यंत संकटग्रस्त हो, और इंडेंजर्ड का मतलब सिर्फ संकटग्रस्त हो, तो दोनों में से क्रिटिकली ज़्यादा होता है, वो चाइनीज़ पेंगोलिन ज़्यादा है, ऐसे याद रखना। उसके बाद में मैनिस मिस्ट्रिया पूछ सकता है वो, तो पेंगोलिन स्पीशीज़ का इन्होंने जो नया नाम दिया है, मतलब जो नई स्पीशीज़ मैनिस मिस्ट्रिया को पता कम से कम पता रहेगी भाई पेंगोलिन से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद में ऐसा कहा जा रहा है कि फिलीपींस मलयन रीजन जो साउथ ईस्ट एशिया उन रीजन से आया हुआ है, तो एटलीस्ट अपने को पता हो। हालांकि अफ्रीका एशिया के क्षेत्र में पाया जाता है ये पेंगोलिन जो है, एज ए बेसिक इसका यदि आप वो देखोगे तो। उसके बाद में नॉर्मली लोग जो हैं इसको थोड़ा सा इसका मेडिकल यूज़ का अंदाज़ा लगा के इसका शिकार विकार भी कर रहे थे, तो काफ़ी ज़्यादा खतरे में आ गया। तो एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ में ही हम ये कह सकते हैं कि कई बार इसका नुकसान हुआ है। सो ये चीज़ को थोड़ा सा जो है ध्यान रखना, इसलिए इस पर कंजर्वेशन एफर्ट्स अक्सर लगाए जाते हैं। उसके बाद में कुछ काफ़ी ज़्यादा बटरफ्लाइज मिली हैं। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा बटरफ्लाई याद कर लो, ठीक है। आपको लिए सवाल ये कमलंग टाइगर रिजर्व कहाँ है, ये क्वेश्चन में, क्योंकि बटरफ्लाइज तो ठीक है मैंने यहाँ पर कुछ कुछ लिख दिए हैं, ड्रैगन टेल, सॉथूट, मॉर्मोन, ये मोन करके कुछ इमेजेस भी हैं लगी हुई यहाँ पर, ताकि आपको यहाँ पर दिक्कत ना हो। लेकिन मेरा मानना ये है कि आप लोग थोड़ा सा इस बात पे ध्यान दें कि कमलंग कहाँ है, ये ज़्यादा ज़रूरी है। इतनी सारी चीज़ें यदि एक जगह मिली है तो कमलंग जो है, अब मत परेशान होइए, हमें जाना पड़ेगा कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश में। वहाँ पर आपको लोहित डिस्ट्रिक्ट के आसपास ये देखने को मिलेगी कमलंग नाम की, कमलंग नाम की जो है। अच्छा, कुछ बच्चे इसको कामेंग से ले लेंगे, नहीं, कमलंग, कमलंग रिवर, इस चीज़ को याद रखना, कामेंग नहीं है ये। हिशमी है, दिगारू, मीज़ो, उन आसपास के क्षेत्रों में जो है यहाँ पे लोकल इमिग्रेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ ऑफ कोर्स ट्रॉपिकल रीजन, भले ही ये हमें ऐसे दिख रहा हो कि कैंसर कैप्रिकॉन से कैंसर से ऊपर है, लेकिन फील आपको ट्रॉपिकल वाला आएगा, गर्मी भी होगी, ठंड भी यहाँ पे होगी, सारे प्रकार के आपको वेजिटेशन यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये इसकी लोकेशन है इधर, कमलंग टाइगर रिजर्व भी है ये, ठीक है। इसके बाद में जो है लफ नी लेक भी आप याद कर सकते हो कहाँ पर है, तो एटलीस्ट अपने को पता हो कि ये आयरलैंड का जो नदर्न आयरलैंड वाला पार्ट है उसमें है। क्यों पढ़ा रहे हो सर ये वाली चीज़? यार रामसार साइट है, थोड़ा बहुत पढ़ ही सकते हो आप, यूके का अंतर्गत आएगा ये, क्योंकि नदर्न आयरलैंड तो उसी के अंतर्गत आता है, यूके का ही पार्ट है। इस चीज़ में आप लोग थोड़ा सा जो है ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद में राजस्थान टू हरियाणा में उस क्षेत्र में कॉटन फील्ड्स में काफ़ी ज़्यादा समस्या जो है पेस्ट लग चुका है, मतलब एक वुल वॉर्म जिसको हम कहते हैं, पिंक वुल वॉर्म, ये काफ़ी ज़्यादा बड़े स्तर पर फैला हुआ और काफ़ी सीरियस इशू बन चुका है ये, क्योंकि कॉटन फार्मिंग पर एक सवाल उठ रहा है फिर इससे। तो पिंक वुल वॉर्म के बारे में पता हो अपने को कि ये डिस्ट्रक्टिव पेस्ट है, मतलब जब लग जाता है तो सब कुछ ख़त्म कर देता है और फिर काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है परेशानी का ये कारण बन रहा है। तो इसको लेकर ये चर्चा में था, तो अपने को कम से कम पता हो कि भाई कहाँ की बात है। ये एक्चुअल में क्या करता है कि जो फ्रूट्स होते हैं, मतलब कॉटन बॉल्स होता है, उसी को डिस्ट्रॉय कर देता है, तो फिर उसी में डैमेज यदि आएगा तो फिर कैसे काम होगा सर। तो उसको लेकर जो है कम ये थोड़ा ध्यान में रखना है कि पिंक वॉर्म ये भी न्यूज़ में रहा है, wool worm. Five eye intelligence alliance के बारे में क्वेश्चन कभी कभी आ सकता है कि फाइव आइज़ क्या है। अब नाम से समझ में आ रहा है कि आइज़, आँखें, मतलब कुछ तो कर रहे हो आप, मतलब सीधी सी बात है कि इसमें यदि हम लोग देखें तो ये अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में न्यूज़ में था, लेकिन एटलीस्ट अपने को पता है कि फाइव आई इंटेलिजेंस अलायंस क्या है। इसमें Australia, Canada, New Zealand, UK और यूएस आपको देखने को मिलेगा। UK, Australia, New Zealand, US, Canada. इनका मेन उद्देश्य यहाँ पर यह है कि कई बार ये नेटवर्क वगैरह जो इंटेलिजेंस शेयरिंग नेटवर्क है इन लोगों का, इनके पांच के बीच में जो है इन्फॉर्मेशन शेयरिंग एक्सचेंज जो होती है उससे रिलेटेड है। तो फाइव आइज एक बेसिक लर्निंग रखना कि किन किन देशों के अंतर्गत आता है, ठीक है। कोयम्बटूर का कुरिची टैंक जो है, अब इसमें एक माइग्रेंट बर्ड आया है, वो टैंक वैंक के बारे में नहीं पढ़ना है, कहाँ आया वो नहीं पढ़ना है, आपको ये पता होना चाहिए कि ग्रेटर सैंड प्लोवर क्या है। सो प्लोवर इज़ अ बर्ड, ठीक है, प्लोवर जो है बर्ड है, माइग्रेशन वाला ही है, काफ़ी लंबे उससे आया है, ठीक है। तो प्लोवर जो होते हैं बर्ड्स होते हैं, एटलीस्ट याद रखना, लीस्ट कंसर्न है हालांकि, लेकिन कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि प्लोवर क्या है, बटरफ्लाई है, स्नेक है, क्या है, तो ये याद रखें आप लोग। इसके साथ साथ ये UPSC मेगा कॉम्बैट जो है सुबह ग्यारह बजे होने वाला है आठ अक्टूबर को, नीचे लिंक है, इसको ज़रूर दें और ये आप रैंक के हिसाब से काफ़ी कुछ प्राइसेस वगैरह ले सकते हैं। नए बैच Unacademy पर जो आपको दिखाई देंगे वो नौ महीने वाले अब जो हैं चल रहे हैं, जिसमें आप अभी आने वाली एग्ज़ाम के लिए कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। You can subscribe to the Unacademy platform, उसमें जो है S G Y T one zero आप इस कोड का इस्तेमाल करें और सीधा डिस्काउंट लें। नीचे लिंक अवेलेबल है। इन क्लासेस की PDF आपको Unacademy प्लेटफॉर्म पर जब मेरी प्रोफाइल आप सर्च करेंगे Sudarshan Gurjar, तो वहाँ पर आपको एक कम्युनिटी सेक्शन मिल जाएगा और उस कम्युनिटी सेक्शन को जब ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पर आपको पी डी एफ्स मिल जाएंगी, ठीक है। Thank you.